नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका शेफ Sanjay singhania. आज आपके लिए स्प्रिंग रोल कैसे बनाते हैं तो देख सकते हैं ये हमारी रेडीमेड स्प्रिंग रोल शीट है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये हमारे वेजिटेबल्स हैं। तो सबसे पहले हम तेल, उसमें डालेंगे ऑनियन, और इन सब्जियों को ज़्यादा हम क्रंची रखना है, ज़्यादा गलाना नहीं है। तो देख सकते हैं इसमें डालेंगे शिमला मिर्च, कैरेट्स, और ये हमारी है हरी मिर्च। हरी मिर्च डालने के बाद इनको थोड़ा सा हम रोस्टेड करेंगे, हल्का थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए, ज़्यादा आपने इनको रोस्ट नहीं करना है। तो इस तरीके से आपने टॉस करें। उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। तो इनको जैसे ही ये हमारी रोस्ट होंगे तो इनमें हम नूडल्स ऐड करेंगे जो हमने बॉईल करके पहले से रखा है, क्योंकि आज हम रेडी वाला बना रहे हैं। ये हमने नमक ऐड कर दिया स्वाद अनुसार। उसके बाद डालेंगे इसमें हम देगी मिर्च, थोड़ा सा कलर पकड़ेगा। उसके बाद डालेंगे विनेगर। उसके बाद ऐड करेंगे इसमें हम सोया सॉस। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम अरोमेटिक पाउडर। इसके जगह पे आप अजीनोमोटो भी यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा हमने अजीनोमोटो भी यूज कर दिया। अब डालेंगे इसमें सीजवन सॉस एक चम्मच। तो अब इसको करेंगे अच्छे से मिक्स। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम नूडल्स जो हमने बॉईल करके रखा हुआ है। तो ये हमारे नूडल्स हमने इसमें ऐड कर दिया। अब इसको थोड़ा सा करछी के सहारे इसको तोड़ देंगे हम इस तरीके से। तो नूडल्स आपके जो है ना स्पाइसी होना चाहिए, क्योंकि हम स्प्रिंग रोल बनाएंगे उसमें फिलिंग करेंगे इसको। तो अब ये हमारे इस फिलिंग रेडी हो गई है। तो ये हमारा मैदा है, थोड़ा सा हम घोल बनाएंगे इसका गाढ़ा सा, ताकि स्प्रिंग रोल हमारा अच्छे से चिपक जाए। ये लगाते हैं हम।
तो इस तरीके से आपने इसको रेडी कर लेना, हमारा ये रेडी हो चुका है। तो देख सकते हैं ये हमारी रेडीमेड स्प्रिंग रोल सीट है। तो इस तरीके से आपने इसको निकाल लेना है एक एक करके। थोड़ा सा इसको बहुत ध्यान से निकालें ताकि आपकी ये फटे ना। तो इस तरीके से हमने सारे स्प्रिंग रोल शीट निकाल के रख लेंगे। तो ये हमारे चॉपिंग बोर्ड पे रख लिया हमने। अब जो स्टफिंग है आपने बहुत ध्यान से डालना, थोड़ा थोड़ा डालना है। तो इस तरीके से आपने फोल्ड करना है। उसके बाद इस साइड से फोल्ड करें। तो देख सकते हैं, अब इसमें लगाएंगे हम थोड़ा सा मैदा। तो इस तरीके से आपने रोल कर देना है। देख सकते हैं हमारे ये बन के सारे रेडी हो गए हैं। अब इनको हम करेंगे फ्राई। तो स्प्रिंग रोल हम लोग फ्राई करके हाफ डन करके रख लेते हैं। अगर आपने एक बार में ही यूज करना है तो आप एक बार में ही फ्राई कर लें। तो इनको बनाने के बाद आपने तुरंत फ्राई करना है, पाँच दस मिनट तक, नहीं ये सूख जाएंगे तो चिपक के निकल जाएंगे। तो दोस्तों हमारे स्प्रिंग रोल।